नमस्कार मैं हूँ रविसी मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज बिनी संग में एक हाथसा पेश आया है कहा जा रहा है कि वहाँ पे जो पुल बना हुगा था वो पुल तूट गया गिर गया और काफी लोग इस पुल पर खड़े थे गुजर रहे थे वहाँ से पहले मैं आपको ये भी बताता चलू कि बिनी संग उधंपुर से 40 किलोमेटर की दूरी पर है ये और बिनी संग को छोटा हरी द्वार भी कहा जाता है वहाँ पे बैसाखी का मेला लगता है और काफी लोगों का रश रहता है क्योंकि वहाँ पे दूर दराज के गाउं के लोग ज्यादा तर वहाँ पर लोग आते हैं लेकिन आज सबसे बड़ा हाथा मैं आपको भी बतादू कि वो जो पुल वहाँ पे बना हुआ था वो लोगों के सहीयोग से पुल बनाया गया था चोटा लोहे का पुल था ये लेकिन ज़्यादा लोग इस पर नहीं चड़ सकते थे नहीं से ज़्यादा लोग गुजर सकते थे लेकिन बैसाखी के मेले को लेकर काफी रश था इस पुल पर लेकिन पुलीस के अगर बात करूं तब पुलीस के जवान भी बहां पे तना थे लेकिन रोक टोक नहीं की जा रही थी कि इस पुल पर ज़्यादा लोग ना जाएं बा से 35 लोग घायल हुए हैं और इन में से आपको यह बता दूँ कि हैपी माडल स्कूल के डॉक्टर मनीश कुलाटी वह भी वहां पर गई हुए थे उन्हें भी मामूली चोटें लगी हैं लेकिन कहिना कहीं देखे तो काफी लोग इसमें घायल हुए हैं घायलों को चनैनी होस् होस्पिटल पहुंचाया जा रहा है लेकिन मैं फिर आपको दादूं के सबसे बड़ा हाथसा है यह जो पुल लोगों के कहा जा रहा है कि लोगों के सही योग से बनाया गया था यह पुल छोटा लोहे का पुल था यह लेकिन यह बीचों बीच से तूटने से 30 से 35 लोग ब जाने शनान करने के लिए जाते हैं क्यूंकि वहां पर जाता है जाता है एक और काफी लोग पर पहुंचते हैं लेकिन यहाथ सावाण पर पेश्काने से लोग यॉइंड घैलों को सिलेनी के होस्पिटल में लाया गया है लेकिन 30 से 35 लोग गायल हुए हैं इन गायलों का वहाँ पर इलाज किया जा रहा है वहाँ के जो लूग थे स्थानी लूग थे उनके द्वारा इन लोगों को निकाला गया वहाँ से और निकालने के बाद इने चेनैनी के लिए लाए जा रहा है जो प्राइविट गाड़ी है थी वहाँ पर लाए गया कैमरा में लजए के साथ रभी सिंधीरा चैनल उध्रम